नमस्कार, आप देख रहे हैं Punjab Kesari. मैं हूं आपके साथ गीतांजलि जादौन। भारत और चीनी सैनिकों के बीच झड़प के बाद स्थिति गंभीर बनी हुई है। बता दें, Arunachal Pradesh के Tawang sector में भारत और चीनी सैनिकों के बीच हुई झड़प के बाद PM Modi नॉर्थ ईस्ट का दौरा करने वाले हैं। प्रधानमंत्री मोदी का यह दौरा रविवार यानी कि 18 दिसंबर को है। Meghalaya के Shillong में ये कार्यक्रम होगा। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता गृह मंत्री Amit Shah करेंगे। असम के मुख्यमंत्री हेमंत विश्वकर्मा, राज्यपाल और सभी सातों राज्यों के मुख्यमंत्री इस कार्यक्रम में मौजूद रहेंगे। लेकिन अहम बात यह कि नॉर्थ ईस्ट मामलों में मंत्री जी किशन रेड्डी भी गोल्डन जुबली प्रोग्राम में हिस्सा लेंगे। चीन के साथ तनातनी के बीच PM Modi का नॉर्थ ईस्ट दौरा काफी अहम माना जा रहा है। दरअसल Meghalaya के साथ ही PM Modi त्रिपुरा राज्य का भी दौरा करेंगे। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री माणिक साहा ने बुधवार यानी कि 14 दिसंबर को इस बात की जानकारी दी थी कि त्रिपुरा के सूचना और सांस्कृतिक मामलों में मंत्री सुशांत चौधरी का कहना था कि महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डे पर पहुंचने के बाद प्रधानमंत्री का स्वामी विवेकानंद मैदान में एक जनसभा को संबोधित करने का कार्यक्रम है, जहां PM Modi जनता को संबोधित करेंगे। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री मोदी त्रिपुरा की पार्टी में भी शामिल होंगे। दरअसल बुधवार यानी कि 14 दिसंबर को अगरतला के प्रज्ञा भवन के एक ओरिएंटेशन कार्यक्रम के मौके पर पत्रकारों से बात करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा था कि PM Modi 18 दिसंबर को दोपहर करीब 2:30 बजे त्रिपुरा आने वाले हैं। वो कई योजनाओं का उद्घाटन करेंगे, साथ ही हमारे विधायकों से मिलेंगे और भाजपा की राज्य कोर कमेटी की बैठक में शामिल होंगे। मुख्यमंत्री ने यह भी बताया कि त्रिपुरा यात्रा से पहले PM Modi Meghalaya के Shillong में एक बैठक में भी शामिल होने वाले हैं। बहरहाल अरुणाचल के Tawang में चीन के साथ तनातनी के बीच PM Modi का नॉर्थ ईस्ट दौरा काफी अहम माना जा रहा है और इसमें Amit Shah भी शामिल होंगे। देश और दुनिया की खबरों से अपडेट रहने के लिए जुड़े रहें Punjab Kesari के साथ।